CM City के DM विजय किरन आनंद ने सक्त तेवर दिखाए तो बैठक में मौजूद अधिकारियों और करमचारियों की सिट्टी पिट्टी गुम हो गई वही बैठक में मौजूद व्यापारियों ने ताली बजाकर DM विजय किरन आनंद की सराहना किया DM ने कहा कि उनकी पूरी कॉर्ड टीम की उन कारियालियों पर नजर है जहां दलाल सक्रिये हैं चेतामनी देते हुए कहा कि कुछ को जेल भेजा गया है जल्द ही कईयों को जेल भेजेंगे और पूरी ताकत से जनहित गारंटी अधिनियम को लागो कराएंगे पूरा मामला व्यापारी बंधों के साथ जिला अधिकारी विजयकिरन आनंद कलेक्टरेट के सभागार में मासिक बैठक के दौरान व्यापारियों और महानगर की समस्या के दौरान हुआ जिला अधिकारी विजय किरन आनंद ने कहा कि देश के सभी प्रदेश में प्रतिसपर्धा है कि कोई भी उद्यमी छोटा या बड़ा उद्योग लगाना चाहता है तो सभी प्रदेश अपने अपने यहां उद्यमी लगाने के लिए बुला रहे हैं व्यापारियों को अपने यहां रोजगार लगाने के लिए नियोता देना पड़ता है डिम ने बैठक में मौजूद अधिकारियों और करमचारियों से समस्याओं के निराकरण पर सवाल किया तो सभी सन्न हो गए और बगले जहाकने लगे इस पर उन्होंने कहा यहां पर कार किया ले में नागरिकों को परिशान किया जा रहा है और व्यापारियों को पॉलिसी के यहादार पर सेवाएं नहीं मिल रही है उन सभी पर उनकी पूरी कॉल Čटीम की नजर है और कठोर कारेवाहीं करेंगे इस पर बैठक में मौजूद व्यापारियों ने ताली बजा कर डियम विजय किनन आनंद का अभिवादन किया डियम ने कहा कि इसी लिए हमारा प्रयास है कि शासन द्वारा लागू जनहित कारंटी अधिक डियम की सारी सेवाएं सभी व्यापारियों और नागरिकों को उपलब्ध हो सबी प्रदेशों में प्रतिस्पर्दा है कि कोई भी चोटा बड़ा उधियमी रागाना चाता है द여ता देना पड़ता है उसके लिए पहले तो मच्तिर करना पड़ता है बावना सहीरह नहीं पड़ती है जय années कि अपी कारेलों में दलाल चल रहे हैं तहां कारेलों में परिशान किया जा रहा है सम्मान में कमी छोड़ी आ रही है क्या व्यापारी उत्यमियों को जो पॉलिसी है उसके अधार पर सेवा नहीं मिल रही है जहां जन्हित गैरेटी अधियों के अधार सेवा नहीं मिल रही है यह झाल झाल